वेलकम एश्टुडेंट्स आज हम लोग पढ़ने वाले हैं आपके हिंदी ब्याकरन के पाठपुस्तक का चेप्टर टेन क्रिया यानि भर्ब इस चेप्टर में हम लोग क्रिया की पढ़िभासा, क्रिया के रूप और उसके प्रियोग के बारे में मिश्तार से पढ़ेंगे तो आएए सुरू करते हैं आज का या महत्पुन पाठ पढ़ना, लिखना, खाना, पीना, सुर्य का उगना, फूल का खिलना, करना, होना, जो बत लाता, सब्द वही क्रिया कहलाता जैसा कि आप जानते हैं कि इस पाठ में हम लोग क्रिया से रिलेटेड सभी बातों को विश्तार प्रुबग पढ़ेंगे तो आईए क्रिया की परिभासा और उसके अर्थ को मैं आपको एक कहानी के जरिये समझाती हूँ जैसा कि आप नीचे चित्र में देख सकते हैं कि मैदान में बहुत सारे बचे गेम खेल रहे हैं खिलारी फुटबॉल खेल रहे हैं रेफरी सिटी बजा रहा है लाइन में साइड लाइन के पास खरा है गोल कीपर गोल पोस्ट पर पोजीशन ले रहा है दरसक सोर मचा रहे हैं आकास में चिरियां उर रही है सूरत चमक रहा है हवा बह रही है उपर युक्त वाक्यों में रंगीन छपे शब्दों से किसी न किसी काम के करने या होने का पता चल रहा है ऐसे सब्दों को क्रिया कहा जाता है तो इस प्रकार इस कहानी में हमने जितने भी रंगीन सब्द पढ़ें उन सभी में किसी न किसी कारे का होना बताया जा रहा है तो किसी कार्ज के करने या होने को ही हम क्रिया कहते हैं जिन सब्दों से किसी काम के करने या होने का पता चलता है उन्हें क्रिया कहा जाता है जैसे कि बच्चे मैदान में फुटबॉल खेल रहे हैं यह भी जाने इस चैप्टर से इलेटेड यह important बाते हैं इसे जानना भी जरूरी है, तो इसका महत्पुन पॉइंट है, लिंग और वचन के अनुसार क्रिया के रूप बदलते हैं, जैसे अमन फुटबॉल खेलता है, और सुभा होकी खेलती है, यहाँ पर अमन पुलिंग है, इसलिए उसकी क्रिया खेलता है, और दूसरे वाक्य में सुभा लड़की है, इसलिए यहाँ इस्तलिंग खेलती है क्रिया का प्रियोग हुआ है, मेरी कच्छा के सभी छात्र क्रिकेट खेलते हैं, हैं, हैं तथा, थे, आदि भी सहाय क्रियाएं होती हैं, जैसे वह देखने में अच्छी नहीं है, वे लोग का परिस्रमी हैं, मैं वहाँ नहीं था, वे जा चुके थे, कुछ काम अपने आप हो जाते हैं, तथा, कुछ काम किये जाते हैं, जैसे सूरज उग रहा है, यहाँ सूरज का उगना अपने आप होने वाला काम है, मचली तैर रही है, किया जाने वाला काम है, क्रिया का मूल रूप धातू कहलाता है तथा इसके साथ ना पर्तियाय जोर कर इसका समाने रूप बनाया जाता है जैसे कुछ धातू रूप और उसका समाने रूप नीचे उदाहर में हम देखते हैं बोल बोल का बोलना लिख लिख का लिखना गा गा धातू रूप है और गा का समाने रूप होगा गाना पढ़ पढ़ धातू रूप है और उसका समाने रूप होगा पढ़ना उसी प्रकार देख क्रिया का मुल रूप यानी धातू रूप है और उसका समाने रूप होगा देखना घूम भी क्रिया का मुल रूप यानि की धातु रूप है और इसका समाने रूप होगा घूमना इत्यादी बाते जो है बोल, लीक, गा, पढ, देख, घूम, आदी ये क्रिया के मुल रूप यानि धातु रूप है और इनका सम्माने रूप बोलना, लिखना, गाना, पढ़ना, देखना, घूमना आदी है. क्रिया के भेद, kinds of verbs, क्रिया के दो भेद होते हैं, पहला सकर्मक क्रिया और दूसरा अकर्मक क्रिया. सकर्मक क्रिया, ट्रांजिटिव भर्व, सकर्मक क्रिया का अर्थ है, कर्म के साथ क्रिया का होना, नीचे दिये गए चित्रों को देखकर, उनके नीचे लिखे वाक्यों को पढ़िये और समझिये. पहले चित्र में एक लड़की पुस्तक पर रही है और नीचे लिखा है, रुची पुस्तक परती है, दूसरे चित्र में बंदर केला खा रहा है, और नीचे लिखा है, बंदर केला खाता है, यहां रुची और बंदर दोनों कुछ न कुछ काम कर रहे हैं, जो काम करता है, वह करता होता है और करता द्वारा जो काम किया जाता है वह कर्म कहलाता है तो इस प्रकार पहले वाक्य में रूची करता है पुस्तक कर्म है और पढ़ती है क्रिया है दूसरे वाक्य में बंदर करता है केला कर्म है और खाता है क्रिया है तो इस प्रकार हम कह सकते हैं जिन वाक क्रिया के साथ कर्म भी होता है उन्हें सकर्मक्रिया कहते हैं अब दूसरा अकर्मक्रिया यानि इंट्रांजिटिव भर्व अकर्मक्रिया का अर्थ है बिना कर्म की क्रिया जैसा की चित्रों में दिखाया गया है पहले चित्र में नमन नहा रहा है दूसरे चित्र में अंकित स रहा है यहां भी दो यहां भी दोनों कुछ न कुछ काम कर रहे हैं इन वाक्यों में करता तो है लेकिन कर्म नहीं है जैसे पहले वाक्य में नमन करता है नहा रहा है क्रिया है लेकिन कर्म नहीं है दूसरे वाक्य में अंकित करता है और वह सो रहा है सो रहा है, क्रिया है, यहां भी कर्म नहीं है तो इस प्रकार हम कह सकते हैं जिन वाक्यों में क्रिया के साथ कर्म नहीं होता उन्हें हम अकर्मक ग्रिया कहते हैं अब सवाल यह उठता है कि हम क्रिया की पहचान कैसे करें How to identify भर्व तो बचो, वाक्यों को पढ़ कर, किसको तथा क्या लगा कर प्रस्ण कीजिए यदि उत्तर मिल जाता है, तो वा सकर्मक्रिया है जैसे हम लोग कुछ उदारनों के द्वारा इसको समझते हैं जैसे दादाजी कहानी सुनाते हैं प्रस्ण दादाजी क्या सुनाते हैं, तो उत्तर मिलता है दादाजी कहानी सुनाते हैं, सिक्छक बच्चों को पढ़ाते हैं, अब प्रस्ण उठता है कि सिक्छक किसको पढ़ाते हैं, तो उत्तर मिलता है सिक्छक बच्चों को पढ़ाते हैं, तो इस प्रकार हम देखते हैं कि इन वाक्यों में प्रस्ण करने पर उत्तर मिलता है यदि वाक्यों में इन वाक्यों में प्रस्ण करने पर उत्तर मिलता है तो इसका अर्थ ये सकर्मक क्रिया है यदि वाक्यों में किसको तथा क्या लगा कर किये गए प्रस्ण का उत्तर नव मिले प्रंत कौन लगा कर प्र गर्मक्रिया होती है जैसे स्यामा सो रही है यदि हम इसका प्रस्ण करते हैं स्यामा क्या सो रही है तो क्या उत्तर मिलता है नहीं मिलता है उत्तर और यदि हम प्रस्ण करते हैं कि कौन सो रही है तो इसका उत्तर हमें मिलता है कौन सो रही है तो स्यामा सो रही है तो इसलिए जिस वाक्य में क्या और किसको लगाकर उतर ना मिले वो अकर्मक क्रिया है और कौन लगाकर उतर मिले तो भी वो अकर्मक क्रिया है और जिस वाक्य में क्या और किसको लगाकर प्रस्ण करने पर उतर मिल जाए वो सकर्मक क्रिया है तो इस प्रकार इस चैप्टर में हम लोगों ने सीखा कि किसी काम का करना या होना क्रिया कहलाता है क्रिया दो प्रकार की होती है पहला शकर्मक क्रिया और दूसरा अकर्मक क्रिया जब क्रिया के साथ कर्म हो तो क्रिया सकर्मक होती है जब क्रिया के साथ कर्म ना हो तो क्रिया अकर्मक होती है तो इस प्रकार इस चेप्ट बहुत सारी बातों को जाना तो आईए अब हम लोग अभ्यास प्रस्न करते हैं पहला प्रस्न निम्निलिकित प्रस्नों के उत्तर दीजिए क्रिया की परिभासा लिखिए किसी काम का करना या होना क्रिया कहलाता है जैसे रामा पुस्तक पहर रही है नमन फुटबॉल खेल रह इत्यादी ख क्रिया के कितने भेद हैं उनके नाम लिखिए क्रिया के मेंली क्रिया के मुख्यतोर पे दो भेद हैं सकर्मक क्रिया और अकर्मक क्रिया गव सकर्मक तथा अकर्मक क्रिया की परिभासा दीजिए सकर्मक क्रिया जब क्रिया के साथ कर्म हो तो क्रिया सकर्मक होत जैसे बंदर केला खाता है, रुची पुष्टक पढ़ती है, अकर्मक्रिया, अकर्मक्रिया उसे कहते हैं, जिस क्रिया में कर्ता के साथ कर्म नहीं होता, जैसे अंकित सो रहा है. इत्यादी, प्रस्न दो, शही उत्तर पर सही का निसान लगाईए, कव निसाने गीत गाया, इस वाक्य में क्रिया है गाया, अमन ने मिठाई, खाई, इस वाक्य में क्रिया है सकर्मक्रिया के कितने भेद होते हैं, क्रिया के दो भेद होते हैं, निम्न में से अकर्मक्रिया कौ रोना और हसना दोनों अकर्मक क्रिया है कोश्ठक में दी गई क्रिया का उचित रूप लिखकर वाक्य पूरे कीजिए राहुल आम खाता है हम कान से सुनते हैं नेहा और भारती विद्यालय जाती हैं स्याम पत्र लिखता है गारियां सरक पर चलती हैं तो ये जितने भी क्रिया सब्द कोश्ठक में दिये गए हैं उनका लिंक के अंसार क्रिया भी बदल रहा है आईए अब हम लोग अगला प्रस्ण करें निम्लिकित में से कौन सा हुआ के सकर्मक तथा कौन सा अकर्मक है वाक्यों के सामने लिखिए को चिरिया आकास में उरती है तो इस वाक्य में हम लोग कैसे पहचानेंगे कि सकर्मक क्रिया है या आकर्मक तो इसके लिए हम लोग क्या और किसको लगाकर क्वेस्चन करते हैं किसको लगाकर क्वेस्चन करते हैं तो इसमें हम जब प्रस्ण करेंगे कि चिरिया कहां उरती है तो चिरिया आकास में उरती है इसका उत्तर हमें मिलता है अर्थातिया सकर्मक क्रिया है तानिया इसकूल गई है जब यहां हम प्रस्ण करते हैं कि तानिया कहां गई है तो हमें उत्तर मिलता है तानिया इसकूल गई है तो इसलिए यह भी सकर्मक क्रि अंकीत क्रिकेट खेलता है मिलता है तो यह भी सकर्म क्रिया है सेर दहारता है इसमें जब हम प्रस्ण करते हैं तो सकल लगारादा प्रस्ण करते हैं यह उत्तर नहीं मीलताット लेकिन जब कौन लगा कर प्रस्ण करते हैं कि कौन दहारता है तो हमें उत्तर मिलता है, सेर दहारता है, इसलिए यह अकर्मक क्रिया है, प्रस्ण पाँच, सही के सामने, सही का तथा गलत के सामने गलत का निसान लगाएं, क्रिया के मुर रूप को धातु कहते हैं यह सही है, इसलिए इसके सामने हम लोग सही का निसान लगाएंगे. खा, काम करना या होना बताने वाले सब्ध क्रिया कर लाते हैं, यह भी सही है. गा, कर्म के शात रहने वाली क्रिया अकर्मक क्रिया होती है, यह गलत है. कर्मकेशात रहने वाली क्रिया सकरमक क्रिया होती है, ना की अकर्मक छीकना एक सकर्मक क्रिया है, मुस्कुराना एक अकर्मक क्रिया है, या भी सही है खेल खेल में दिये गए चित्रों को उचित क्रिया के साथ जोड़िये किसान पौधे लगा रहा है तो इसमें पौधे लगा रहा है को किसान से हम जोड़ेंगे दूसरे चित्र में बंदर उचल रहा है तीसरे चित्र में घोड़ा दौर रहा है और चौथे चित्र में किसान हल चला रहा है इस प्रकार इस चेप्टर में हम लोगों ने करिया की परिभासा, करिया के रूप, करिया के प्रियोग और उससे जुड़ी बहुत सारी जानकारियां प्राप्त की तो उमीद है यह वीडियो आपके लिए बहुत ही उपयोगी होने वाली है अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी है तो फिर इस वीडियो को लाइक कर दें साथ ही अपने दोस्तों के साथ इसे जदा से जदा सेयर करें और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि और भी उपयोगी वीडियो जाब को देखने को मिले धन्यवाद